नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आज मैं बात करने वाला हूं Ashoka Buildcon लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों, इस कंपनी के क्वार्टरली नतीजे आ चुके हैं और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ इसके क्वार्टरली नतीजे डिस्कस करने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि इस स्टॉक में आपका निवेश होना चाहिए कि नहीं, और अगर आप इस स्टॉक में अपना निवेश डालें तो किस बेस पे डालें, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तों, ये बात थोड़ी बोरिंग हो सकती है बट सुन लेना, ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। तो दोस्तों, मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा स्टॉक्स जो है वो रेकमेंड किए थे शॉर्ट टर्म। आपको पता है मैंने आपको अपोलो हॉस्पिटल रेकमेंड किया था, 1300 के आसपास रेकमेंड किया था और आज आप देख सकते हो कहां पे ट्रेड कर रहा है। वहीं पे फोर्टिस हेल्थ केयर 121 के आसपास रेकमेंड किया था, येस बैंक 11.40 के आसपास रेकमेंड किया था और भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं दोस्तों जो मैंने आपको रेकमेंड किए हैं और उन्होंने आपको अच्छे खासे रिटर्न्स कमा के दिए हैं। तो इनके पीछे मैंने आपको दोस्तों लॉजिक्स दिए हैं। जब मैंने अपोलो और फोर्टिस हेल्थ केयर पे वीडियो बनाई थी तो दोस्तों उसमें आपको कुछ भी नहीं दिख रहा था, वहां पे ना आपको टेक्निकल्स दिख रहे थे ना आपको फंडामेंटल्स दिख रहे थे। जो भी दिख रहा था मेरे को वो लॉजिक्स दिख रहा था। और लॉजिक क्या लगाया था मैंने, लॉजिक लगाया था कोविड नाइन्टीन, और कोविड नाइन्टीन की वजह से ही वो स्टॉक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया है। अगर आपको इस पे डिटेल्ड वीडियो चाहिए कि वो स्टॉक्स मैंने किस बेस पे पिक किए थे तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। इसलिए आप जब भी कोई स्टॉक पिक करें, ये मेरी आपके साथ रिक्वेस्ट है कि आप एक बार दोस्तों ज़रूर लॉजिक लगाएं स्टॉक पिक करने से पहले, और आप पाएंगे कि आपकी एक्यूरेसी 10 से 30% बढ़ी है। I repeat, 10 से 30% आपकी एक्यूरेसी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो चलिए अभी बात करते हैं मुद्दे की, आपको ज़्यादा बोर कर दिया मैंने। चलिए बात करते हैं अभी इस स्टॉक की। आज आप देख सकते हो इसकी परफॉर्मेंस लगभग फ्लैट परफॉर्मेंस जो आप दोस्तों आप बोल सकते हैं, और इसके जो रिजल्ट्स आए हैं वो काफ़ी अच्छे आए हैं। और ये स्टॉक आप देख सकते हो क्या शानदार मूव दिखाया है मात्र 5 दिन में। इसने आपको 15% से जो है दोस्तों ज़्यादा रिटर्न्स कमा के दिए हैं। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने अगर ये स्टॉक मेरी रिकमेंडेशन पे लिया है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ दोस्तों ये 50 के बाद कितना भागा है, तो आप देख सकते हो ये स्टॉक आपको लगभग 24% से ज़्यादा रिटर्न्स कमा के दिया है। शानदार रिटर्न्स इसने कमा के दिए हैं, बट लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक अंडर परफॉर्मर है। अगर मैं आपको दिखा सकूं तो आप देख सकते हो 5 साल में इसने जो है दोस्तों आपको निराश किया है। तो चलिए अभी बात करते हैं इसके क्वार्टरली नतीजों की, फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस बेस पे और किस लॉजिक पे आपको ये स्टॉक लेना चाहिए। तो चलिए देखते हैं इसके क्वार्टरली नतीजे।
तो दोस्तों मैं क्वार्टरली नतीजों पे आ चुका हूं और आप देख सकते हो net sales at R S five hundred seventy two point three eight crore in June 2020, down 34.72% from R S eight hundred seventy six point eight two crore in June 2019। तो दोस्तों आप देख सकते हो कितने बढ़िया रिजल्ट जो है वो आपको देखने को मिल रहे हैं। हालांकि आपको 34% की गिरावट ज़रूर देखने को मिल रही है, बट जो रिजल्ट्स हैं वो बेटर देन एक्सेप्टेशंस आपको देखने को मिले हैं। आप इनके जो पीयर ग्रुप में आते हैं जैसे कि लार्सन एंड टुब्रो हो गया, उस तरह के अगर आप स्टॉक देखोगे तो उससे काफ़ी ज़्यादा जो है दोस्तों कम गिरावट देखने को मिली है। उसके बाद अगर मैं बात करूं क्वार्टरली नेट प्रॉफिट की, तो आपको पता था कि ये जो रिजल्ट का दौर है ये तब आया है जब लॉकडाउन चल रहा था और जोरों पे था लॉकडाउन, तब भी ये जो है दोस्तों अपने क्वार्टरली नेट प्रॉफिट में 6.81% का जंप ला पाए हैं। ये कैसे ला पाए हैं मैं नहीं जानता, बट दोस्तों ये जंप ला पाए हैं। आप देख सकते हो जून 2019 में 64.66 करोड़ का इन्होंने नेट प्रॉफिट दिखाया था और अभी इन्होंने 69.06 करोड़ का दोस्तों इन्होंने नेट प्रॉफिट दिखाया है। इप्टा की अगर मैं बात करूं तो 9.4% की गिरावट आपको देखने को मिली है, 130.18 करोड़ का है जो जून 2020 में, और पहले की अगर मैं बात करूं तो 143.68 है। उसके बाद ईपीएस की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ईपीएस भी आप देख सकते हो, आपको ईपीएस बढ़ता हुआ दिख रहा है। आप देख सकते हो कि ये स्टॉक यहां से मैं बोलूं ये स्टॉक बढ़ने के लिए पूरा पूरा तैयार है और ये जो रिजल्ट आपको देखने को मिले हैं ये बेटर देन एक्सेप्टेशंस आपको देखने को मिले हैं। आपको क्वार्टरली नतीजे इसके कैसे लगे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मैं जानना चाहूँगा कि आप अगर इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हो तो आप इस स्टॉक के बारे में क्या सोचते हैं। तो दोस्तों अभी बात करते हैं जिसके बारे में मैंने स्टार्टिंग की बात की थी कि क्यों आपको ये स्टॉक लेना चाहिए। तो दोस्तों अगर इसकी मैं बात करूं तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी में आती है और इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन से ज़्यादा की इसकी ऑर्डर बुक है, ये तो आपको पता है, आपको अच्छे तरीके से पता है। और दोस्तों ये जो है दोस्तों जो इनकी ऑर्डर बुक है वो बहुत ही शानदार है। और कंस्ट्रक्शन कंपनी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या रहती है कि अगर आप प्रोजेक्ट जीत रहे हैं तो ये आपके लिए एक अचीवमेंट है और आपके लिए एक अच्छी बात है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि इसके पीछे मैंने लॉजिक क्या लगाया है, लॉजिक की सबसे ज़्यादा मैं बात करता हूं तो मैंने इसके पीछे लॉजिक क्या लगाया है कि ये स्टॉक यहां से अच्छा खासा बढ़ेगा। तो दोस्तों लॉजिक मैंने लगाया है, एक है इंडिया लॉजिक और दूसरा है कंपनी लॉजिक। जिस तरह से ये दोस्तों मार्केट शेयर अपना बढ़ा रहे हैं वो मेरे इस कंपनी में कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है। और दूसरा चीज़ जो मेरे को सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करता है इसकी तरफ वो ये है कि दोस्तों इंडिया जो है वो दोस्तों डेवलपिंग कंट्री है और अगर इनका मार्केट शेयर बढ़ रहा है तो आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि इंडिया में अभी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट होना बाकी है। और अगर डेवलपमेंट होगा तो Ashoka buildcon का अगर मार्केट शेयर गेन हो रहा है तो ये आने वाले समय में अपना मार्केट शेयर और गेन करेगा। तो दोस्तों बहुत हो गई इसकी अच्छी बातें, अभी कुछ बुरी बातें भी कर लेते हैं। तो दोस्तों बुरी बात यह है कि अगर आप इनका कंसोलिडेटेड डाटा देखोगे तो आपको निराशा ज़रूर देखने को मिलेगी। उसके बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो इनका डेट टू इक्विटी रेशियो है वो इंडस्ट्री के मामले ज़्यादा है, इसका भी आपको ध्यान ज़रूर होना चाहिए। बट रिस्क तो आपको रहेगा ही रहेगा। ये एक मैं बात करता हूँ, जब आपको हाई रिवॉर्ड चाहिए तो हाई रिस्क भी आपको लेना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय है नहीं है। बट इसमें जो रिस्क है वो थोड़ा कम लगता है as compare to high beta stocks. ये अभी दोस्तों अभी भी मैं बोलूंगा कि कंसोलिडेशन फेस में चल रहा है और आपको करंट मार्केट प्राइस में अगर डिप देखने को मिलती है या फिर अगर आप इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से स्टॉक को ले रहे हैं, अगर आप ट्रेड नहीं ले रहे हैं तो ट्रेड भी अगर ले रहे हैं तो करंट मार्केट प्राइस में आप दोस्तों ट्रेड ले सकते हैं। ये स्टॉक मैंने 52 के आसपास जो है वो दोस्तों रेकमेंड किया था और आपने अच्छे खासे रिटर्न्स इस स्टॉक के द्वारा कमाए भी हैं। और लॉजिक्स तो है जो है दोस्तों मैंने आपको बता दिए हैं, दो बड़े लॉजिक्स जो है वो दोस्तों मेरे को लगते हैं। पहला तो है दोस्तों मार्केट शेयर बढ़ रहा है और दूसरा लॉजिक जो मेरे को लगा वो ये लगा कि दोस्तों इंडिया में अभी बहुत डेवलपमेंट होना बाकी है और आप जानते हो कि मोदी गवर्नमेंट जो है दोस्तों 100 लाख करोड़ जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करेगा। अगर मोदी गवर्नमेंट उसका 50% भी टारगेट अचीव कर लेती है ना, तो ये आपको स्टॉक बहुत ज़्यादा बड़े प्राइस पे मिलेगा, आपको दो सौ ढाई सौ पे भी ये स्टॉक मिल सकता है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि ये स्टॉक आपको दो सौ ढाई सौ के आसपास भी मिल सकता है आने वाले एक से पाँच साल में। इस बात का आप ध्यान जरूर रखें। और लॉजिक भी मैंने आपको बता दिया है और ये भी बता दिया है कि दूसरा लॉजिक क्या है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ चीजें टेक्निकल या फंडामेंटल नहीं दिखती हैं। बेयर रन तब आता है दोस्तों जब रियलिटी में सब कुछ अच्छा होता है। एग्जाम्पल लेना चाहूंगा मैं दोस्तों 2018 और 2019 की। जब स्मॉल कैप और मिड कैप गिर रहे थे तो इकोनॉमी की जो जीडीपी थी वो कहाँ चल रही थी, अपनी इकोनॉमी जो है वो दोस्तों कहाँ पे चल रही थी, आप खुद बता सकते हैं कि तब सब कुछ मार्केट में अच्छा था, सब कुछ अच्छा चल रहा था, जीडीपी भी 6 से 8% के आसपास चल रही थी और सब कुछ मार्केट में अच्छा चल रहा था। और दोस्तों गिरावट कब आई मार्केट में, जो आपने अभी गिरावट देखी, ये कब गिरावट देखी आपने? जब मार्केट में केसेस जो है वो दोस्तों अराउंड 200 भी नहीं थे और आज आप देख सकते हो कितने ज़्यादा केसेस हैं, 19 लाख से ज़्यादा केसेस पहुंच चुके हैं और मार्केट जो है वो दोस्तों रफ्तार घोड़े से रफ्तार से भी ज़्यादा तेज भाग रही है। इसलिए मार्केट में आप जैसा सोचते हैं उससे उल्टा ही होता है और आपको लॉजिक्स के साथ काम करना चाहिए। मार्केट हमेशा अपने विजन के साथ चलती है और अपने विजन से आगे सोचती है और इस बात का आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है। और अगर आप इस बात का ध्यान नहीं रखेंगे तो मार्केट जो है वो दोस्तों आपको बाहर निकाल देगी। जिस तरह जो बंदे 6000 का वेट कर रहे थे उन्होंने शॉर्ट कर करके, शॉर्ट कर करके अपना पूरा कैपिटल इरोड कर दिया। और कई लोग तो दोस्तों ऐसे भी हैं जो नंगे होके गए हैं, उन्होंने अपने दोस्तों घर भी बेचे हैं। ये मैं आपको ध्यान से बता दूं कि इस मार्केट में जहां आप आज खुशी मना रहे हो कि मार्केट यहां पे गया है, तो ऐसे भी बेयर लोग हैं जिन्होंने अपने घर बेचे हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा, घर बेचे हैं। इसलिए मार्केट को दोस्तों टाइम करने की कोशिश ना करें, जस्ट लॉजिक लगाएं, जस्ट अपनी साइकोलॉजी तेज करें। आप देखोगे कि आपने रिटर्न्स अच्छे खासे कमाए हैं, आपने उन लोगों से भी अच्छे रिटर्न्स कमाए हैं जो अपने आप को बड़े-बड़े इन्वेस्टर बोलते हैं और जो इन्वेस्टर रियलिटी में है भी, उनसे ज़्यादा, अ, जो है वो दोस्तों मल्टीपल रिटर्न्स आपने कमाए होंगे। उस तरह नहीं कमा पाओगे क्योंकि आपका कैपिटल एक लिमिट तक है और उनका कैपिटल जो है दोस्तों लिमिट तक नहीं है, उनके पास अनलिमिटेड कैश पावर है। और आप जानते हो मार्केट में पैसे से ही पैसा बनता है, तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। तो दोस्तों इस बात का आप अगर आप ध्यान रखोगे तो आप पाओगे कि आपने मल्टी बैगर रिटर्न्स कमाए हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।